Hello and welcome back to my channel और आज मैं बात करने वाली हूँ Love Lab Toothpaste के बारे में हम बरो का जो toothpaste है वो बच्चों के लिए हम यूज नहीं कर सकते हैं क्योंकि उसमें होता है फ्लूराइड जो बच्चों के लिए बिल्कुल भी सेफ नहीं होता है तो इसलिए बच्चों के लिए फ्लूराइड फ्री टूथपेस्ट ही यूज करना चाहिए तो आज कल मैं अपनी बेटी के लिए यूज कर रही हूँ Love Lab Toothpaste तो इस Love Lab Toothpaste के साथ मेरा experience कैसा है ये टूथपेस्ट कैसा है यही मैं आज इस वीडियो में आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ तो अगर आप लोग Love Lab Toothpaste के बारे में डिटेल में जानना चाहते हो तो वीडियो को पूरा देखिए और पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल को ही सबस्क्राइब कर लिजिएगा तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं तो यह है Love Lab Natural Baby Dent Toothpaste यह स्ट्रॉबरी फ्लेवर का है 100% नाच्रल है SLS फ्री है, फ्लूराइड फ्री है, प्योर वेगन प्रोड़क्ट है With Strawberry Fruit Red and White के combination में इसका packaging है जो की काफी attractive लग रहा है Love Lab का यह toothpaste बच्चों के लिए बिल्कुल safe है जो बच्चे का gum और teeth दोनों का ही बहुत अच्छे से ख्याल रगता है Gum और teeth दोनों को ही बहुत अच्छे से clean करता है दातों को बिल्कुल yellow नहीं होने देता है White और shiny रगता है Gum को भी बहुत अच्छे से clean करता है Gum को soothe करता है Cavities से protect करता है और tooth decay से भी protect करता है 100% natural है बच्चों के लिए बिल्कुल safe है और आप अपने बच्चे के लिए easily use भी कर सकते है और अगर बच्चा swallow भी कर लेगा तो भी कोई problem नहीं होगा क्योंकि ये healthy ingredients से बना हुआ है और बिल्कुल natural है अगर इस toothpaste की main ingredients की बात करें तो इसमें है aloe vera extract जो gum soothe करता है gum को protect करता है दातों को strong बनाता है और harmful bacteria को control करके breathe को refresh करता है इसके लबाँ इस toothpaste में है stevia जो इस toothpaste को sweet बनाता है और है xylotol और इस toothpaste का जो taste है वो बिल्कुल strawberry जैसा है क्योंकि ये मैंने strawberry flavor लिया है और brush करने के बाद बिल्कुल fresh लगता है ऐसा मैं इसलिए बोल सकती हूँ क्योंकि मैंने खुद ये paste यूज़ करके एक दिन brush किया है क्योंकि मैं अपनी बेटी के लिए कोई भी toothpaste यूज़ करने से पहले खुद उसको यूज़ करती हूँ ताकि वो कैसा है मेरी बेटी के लिए safe है या नहीं वो मैं पहले जान सकूँ तो मुझे ये toothpaste मेरी बेटी के लिए बिल्कुल perfect लगा है इस toothpaste को यूज़ करने के बाद मुझे बिल्कुल fresh हो जाता है जो कि एक बहुत अच्छी बात है तो बस आपको जरा सा ये toothpaste अपने बच्चे के tooth brush में लेना है और बच्चे को बहुत अच्छे से brush करवा देना है अगर आपका बच्चा खुद से brush कर सके तो उसको खुद से brush करने दीजिए बढ़ हाँ दिन में दो बाद आपको बच्चे को जरूर brush कराना सिखाना चाहिए ये जो healthy habit है वो आपको बच्चपन से ही बच्चे को सिखाना चाहिए ताकि बढ़ा होके बच्चे को oral problem बिल्कुल भी ना आए अब तक मैंने अपनी बेटी के लिए जो भी toothpaste यूज किया है वो clear gel type का है बट ये वाला toothpaste clear gel type का नहीं है जैसा कि आप देख सकते है लावलाब का ये जो toothpaste है वो 12 month plus babies के लिए आप यूज कर सकते है लावलाब toothpaste का ये मैंने strawberry flavor purchase किया है एक और flavor मिलता है जो कि है bubble fruit flavor आप चाहे तो आप वो flavor भी purchase कर सकते है ये 100 gram का pack है और इसका MRP है 178 रूपीज ये मैंने amazon से purchase किया है इस product का amazon link आपको नीचे description box में मिल जाएगा आप चाहे तो आप यहाँ से भी purchase कर सकते है तो overall अगर मेरी point of view की बात करें तो लावलाब का ये toothpaste मैं काफी दिनों से अपनी बेटी के लिए use कर रही हूँ मुझे काफी अच्छा लगा है यूज करने के बाद बिल्कुल fresh हो जाता है mood मेरी बेटी को सुभा सुभा जब मैं ये toothpaste यूज करके brush करा देती हूँ तो वो बिल्कुल fresh महसूस करती है और करना भी चाहिए क्योंकि सुभा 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 सको school जाना होता है तो ये toothpaste मुझे काफी अच्छा लगा है मेरी बेटी के लिए आप अगर अपने बच्चे के लिए लवलाब का ये toothpaste यूज करना चाहते हो तो कर सकते हो काफी अच्छा है और उतना ज्यादा expensive भी नहीं है तो बस आज के वीडियो में इतना ही I'm sure कि ये वीडियो आप लोगों के लिए helpful रहा होगा तो इस वीडियो को एक like जरू कर दीजिएगा मेरे चैनल को subscribe करना बिल्कूल भी मत भूलिएगा और प्लीज इस वीडियो को जादा से जादा शेयर भी कर दीजिएगा Thank you for watching